नमस्कार मैं उदव क्रिस नाप लोकल एटीन देख रहे हैं देखिए वास्तू के हिसाब से अगर आपका घर नहीं बना हो तो आपको कई समस्याओं से गुजड़ना पड़ सकता है ये पूरी ख़बर इसी पर होने वाली है आप बने रहिए लोकल एटीन पर आज हम लोग वास्तू के लिए एक साइट पर है यहां पर वास्तू के हिसाब से इनका घर बन रहा है जिसको देखने के लिए हम लोग आये हैं और पूजह पूजा नॉर्थीस्ट में होना चाहिए सर आपने कहा कि जैसे वास्तू पूरुश होता है वहां पे तो वह क्या मतलब उसका भी कुछ ड्रॉव किया हुआ है यह बीच में जो आप देख रहे हैं यह वास्तू पूरुश है यह परिकल्पना है एक्शुली हमारे सभी जितने भी वैदिक ज्यान है इन सब में मानव श पूरुश है है यह हमेश्चा इसका सर नौर्थीस्ट की तरफ रहता है तो अगर हम नौर्थीस्ट में कोई टॉالट बना देंगे यानि कि वास्तो पूरुश के सर पे टॉलेट तो अगर किसी के सर पर टॉलेट आ गया तो वहां के इनर्जी स्टू नॉट होंगी नॉथिस्ट के दोश है नॉथीस्ट में सिफ टॉलेट ही नहीं यदि किचन है रेड कलर है या आपने घर के उपर वहां पे पाने की टंकी लगा दी है तो उसका भी प्रभाव आता है यदि सौथ वेस्ट में आपने टॉलेट बना दिया तो हाट अटक की समस्या हो सकती है ब सबी वास्तु के हिसाब से ही बनाए गए हैं और वो सब अभी तक खड़े हैं और उनमें उर्जा भी है हम पुराने जिन मंदिरों में जाते हैं वहां हमें वो उर्जा मैसूस होती है वास्तु पंच तत्व धारित है इसलिए और पूरिश रिष्टि का निर्मान पंच है उससे लेकिन इदी उसमें वास्तु भी लगा दिया जाए तो यह सोने पर सुहागा हो जाएगा शैलेंद्र खरे आपका घर जो है आपका भिनंग होता है वह आपकी जीवन पर फुरी लाइफ पर डालता है और यह वहीं बता सकता है जिस पर बीटती है पहरे हम भी नही जीबल है बिल्कुल आप रिलाइज करते हैं आपको कुछ दिखतानी ऐस सीथे सब कुछ होते में भी आप समझ नहीं पाते हैं क्या वजय है शायद प्रारब्ध है शायद पिछले अचाउद्मों कर्म पूजा पाट करते हैं और बहुँ सारी चीजें करते हैं आप समझ न हो जाती है और खराब नेगिटिव पार्ट की बात करें तो बिल्कुल दर्यदृता एक है जो दर्यदृता जो शब्द है बहुत ही भयावा है अपने आप में इसे बीत्ती हो जानता है आदमी स्विसाइड तक कर सकता है लोगों का मतलब साहित तीसरे आदमी को ना पता चले बट लोग यह नहीं समझ पाते कि फला कि क्या प्रॉब्लम है और वो बिल्कुल ही बिल्कुल सब कुछ करने के बावजूद सिर्फ आपके घर में अगर वास्तु दोस है आप जीवन भर भुगत जाएंगे यह नहीं समझ पाएंगे कि रीजन क्या है वास्तु इतना इंप चेंजेज और उसका क्या अफेक्ट आता है वह आप समझ सकते हैं किसी को बताने की ज़रूरत नहीं होती है वैसे अगर वास्तु दोश है तो वह भुगतता ही रहता है और उसको शायद लगता है कि पिछले जन्मों का कर्म होगा जैसे सर इसका नकारात्मों परिनाम है वै आनन्द में जीवन हो यह शब अपने आप में काफी है सबका डफिनिशन अलग हो सकता है लेकिन आनन्द में जीवन हो जाता है और उसमें सब कुछ नहीं थे चाहे पैसा हो चाहे आपकी पारिवारी खुशी हो चाहे अदर्वाइस हेल्थ सेयत हो या आपके पास कोई भी आपका जो भी सपना रहा हो है ना प्रेम का भाव हो कुछ भी हो परिपूर्णता आ जाती है आनन्द आ जाता है जीवन में वास्तु इतना इंपॉर्टन्ट है